वाहि गुरुजी एक ओ अंकार सत्ना मुकर्ता पुर्ख निर्पाओ निर्वैर अकाल मुर्त जुनी सेफ अंगुर परसाद जप आद सच जुगाद सच है पी सच नान खोसी पी सच सचे सोचना हो वहीं जै सोची लाक्हवार कोपच उपना हो वहीं जै लाहरा लेव तार प ediyor फिर्ख न उत्री जै बना पुर्या पार सहस स्यान पालकह हो एक नंचर नान केवः सच्यारा हो आरह केव गुररह फ्टत्यपाल हुकमर जाई चलना ना ञिक्लिक्या नान हुक्मी होवन याकार हुक्म ना कहया जाई हुक्मी होवन जी है हुक्म मिले वडियाई हुक्मी उत्म नीच हुक्म लिख दुख सुख पाईया है एक ना हुक्मी बक्सी से एक हुक्मी सदा पाईया है हुक्मे अंदर सब को बार हुक्म ना कोई दे नान खुख में जैसाता है कोतान हो है किसी ने आण नीसान प्राइको विचह उसादो साज करतान कै में अलत्रा सथी नाधा दूर कथना आवे कथी नयां Drop ум when it the देदा दे लेंदे ठक पाहे, जुगा जुगा जुँ अंतर खाही खाहे, हुकमी हुकम चलाए राहो, नान की विकसाई वे परवाहो, साचा साहिव साचनाई, पाख्या पाऊ पारो, आख्या मंगह देदे, दाद करे दातारो, फिर के अगर रखिया जित दुस्या दरबारो, मुहाँ के बोलन बोलिया, जित सुन तरे पयारो, अंगरत वे ला सचना ओडियाई वीचारो, कर्मिया वे कपड़ा नदरी मुखदवारो, नान के वे जानिया सब आपे सचयारो, थाप्या न जाए कीता न होए, आपे आपने जन सोए, जेन से वे आतन पाया मानो, नानक ग गविया गुनी नदानो, गाविया शुनिया मनरखिया पाओ दुख पर हरसुख कर लै जाए, गुर्मक नारंग, गुर्मक वेदंग, गुर्मक रहा समाई, गुर्पछ रिसर गुर्गॉर्क वरम tussenौत्य मायी। कारे यार जाहुर्द सुनी होए नवाखंडा विट जानिया नाल तिला सबकोए चंगा नावर खाई का एजस्कीत जगले है जेतिस नदरना यावाई ता वातना पुच्छा के कीटा यंदर कीट कारदो सीदो स्थरे नानक नरगुनें गुन करे गुन वंतियां गुन देतिह कोई नस जग्य जय तैस्कुन कोई करे सुने आ सेद पीर सुर्नाथ सुने Täर्थत मलّ आ कास सुनै दीपन पाताल सुनै पोहेला सुका काल नानक पक्ताँ स्दा विगासो सुने दूख-बाप का नासो सुनै इस्वर बर्म अड़ो सुनै भर्मन मणो शुनै जोक जोगत तन सुने ऐह सास्त सिम्रत वेदे, नानुक पगतां सल्किछ सुने ऐ Drुक पाप का नासु सुनेस सतसंतोगयरन। सुने इच सठके सुनान। सुने यह पड़ पड़्ज़कय है मान। सुने लागए एसा नाम जिनन जननक मुफद्वारों बंपड़ों मंन कोई पंच परवाण पंच परदाउं पंचे पावएद्र गवाण पंचे सोहा है धार राजान पंचा का कुरेक त्यान जे को कह करेवी चार करते कह करना नाहीं सुमर तौल तर्म दिया का पूत संतोक्ता परख्या जिन सूत जे को बुझ जाओ वेस चशार तवले मेर दोपर केता पारोतरती होर प्रहोर होर मेर जीजातरंगा के नाव सम्ना लिखिया बडी कलामänder हुह। किता तान्ट सवाल्या रूप किति। जाने काउन कूत की तप्साओ एको कवाओ तेस्ते होएलक दर्याओ कुदर तकम्न कहां वीचार वार्यान जावाएक वार जो तुद पावैसाई पलीकार तूसदा सलम्प निरंगकार संख जाप संख पाओ संख पूजा संख तपताओ संख ग्रंत मुख वेद पाठ असंख संख स्थी संख दातार संख सूर्म पक्सार संख मौन लेवलायतार कुदर तकम्न कहां वीचार वार्यान जावाएक वार जो तुद पावैसाई पलीकार तूसदा सलम्प निरंगकार संख मूर खंद कोर संख जोर हराम खोर संख कमर कर जाहे जोर संख गलवर्ड अत्या कमा है संख कुड़यार कूड़ YOUR फ्राहसंग मलेच मल पककाहैं संख निंदिक सिर पार नानकुनीज कहई वीचार वार्याना जावाए एक बार जो तुद पावैसा यह पलिकार तूसला स्लामत दिरंकर असंख नाव संख थावा गमा गमा संख लोगा संख कहा सिर पार होए अक्री नाम अक्री साला हा अक्री ग्यान की तुनगा हा अक्री लिखन बोलन बाने अक्रा सिर संजोग बखाने जेने लिखे ते सिरना हे जे फरमाए ते बतिपाहे जेता कीता तेता नावे नावे नाही कुदाओं कुदर्त कवन कहाँ वीचार वार्यान जावाए एकवार जो तुद पावे साई पलीकार तू सदा स्लाम निरंकार परिया हत पैर तंदे है पाणी तो तै उत्रो सोखे है बूत पलीती कपड होए दे साबून लईया ओह तो है परिया मत पापा का संग ओह तो पैर नावे कारंगे पुन्नी पापी अक्रुना है करकर करना लिख ले जाओ आपे बीज यापे ही खाओ नान खुक्मी आभव जाओ तीर्थो तापो दया दातु दानों जेको पावै तेल का मानों सुने आ मन्निया मन कीता पाव अंत्रगा तीर्थ मलना हो साब गुन तेरे मैं नाही कोए बिन गुन कीते पगतना होए स्वास्ते आ थे बानी बर्माओ साथ सुआन सदा मन चाओ कवन सो वेला वक्त कवन कवन थेते कवन बारो कवन से रुती माहो कवन जित हुआ आ कारो वेलना पाई आ पंड़ती जे हुवै लेख पुराण वक्त ना पाई होका दिया जे लिखन लेख पुराण तेतवार ना योगी जाने रुत्मा होना कोई जा करता से ठीक हो साजे आपे जाने सोई किव कर आखा किव साला ही कवर नी किव जाना नानुका अखन सब को अख है एक दू एक सियाना वड़ा साहिव वड़ी नाई कीता जाका हो गए नानक जे को आप आऊ जाने अगैंगा इनासो है पताला पताला लखं यागास है आगास ओड़कोल पाल थके वेद कहने कवात, सहसा ठारह कहने कतेबा, असलो एक ताहत, लेखा होई तलिखिया, लेखा होई विणास, नानक वड़ाया किया, आपे जाने है आप, सालाही सालाही, इती सुपना पाईया, नदिया तैबा, पभै समुंद न जानिया है, समुंद सहसुल्तान, गिरह से तीमा कीड़ी तोलना हो, निजे तिस मनों आविसरा है, अंतोना सिफ्ती कहना है, अंतोना करना है, अंतोना करना है, अंतोना वेखन सुननना अंतो, अंतोना जापै किया मान मान तो, अंतोना जापै कीताया कार, अंतोना जापै पारावार, अंत कारण के ते बिललाहे, ताके अंत नदरी कर्मी दाते, बहुता कर्म लिखिया न जाए, बड़ा दाता तेल ना तमाए, केते मंगा जोधा पार, केते अगंग नहीं वीचारो, केते खब तुट्टाए वेकार, केते लैले मुकरपाए, केते मूर्ख खाही खाहे, केते अदुख कुशादमार, एपे दात तेरी बंद खलासी पाने होए, होर आख न सकाए कोए, जे को खाए को अखन पाए, ओह जाना जेतियां मुह खाए, आपे जाना आपे दे है, आकह से पे के इके है, जिस नो बकसे सिफ्ट सालाह नानक पाथशाही पाथशाह, अमुल गोण, अमुल बापार, अमुल बापार, अमुल तर्म, मुल दीबान, अमुल तल, मुल पर्मान, मुल बक्षीस, मुल नीसान, अमुल कर्म, मुल फुर्मान, अमुल अमुल आख्याना जाए, आख्या आख्या रहे लवलाए, आख्या वेद पाथ पुरान, आख्या पड़े करह बख्यान, आख्या बर्में, आख्य आखी एखेज़ग कती। व्हृष्या बलाप्र करकेश सो दारुकेहा सो कारुकेहा जितभै सर्वसमले वाजे नादन एक संखा केते वावनहारे केते राग परीसियो कईयन केते गावनहारे गावे तोनों पाउण पाणी वह संतर, गावे राजात अंदवारे, गावे चेत गुपत लिख जानाय, लिख लिख अर्म भीचारे, गावे इसर बरमUNDेवी, सोन सदा सवारे, गावे इंदे दासन बैठे, देरते antar नाले, गावे सिद समध दी अंदर, गावन साध विचार घाहस को शुजोगी वक्राुजोगी स्विल्चति पूर्यशाइंग गावैं खंड बंडल वर पंड़ा करकर रखे तारे से तो दो गावैं जो तो पावन रते तेरे पगतर साले और के ते गावन से मैं चितना आवन नान खुक्या वी चारे सोई सोई स्वासत साहिब साचा साचीनाई है पी होसी जाए नजासी रचना जिन रचाई रंगी रंगी पाती करकर जिनसी माया जिनों पाई करकर वेखाय कीताया अपना जिवतिस्दी वड़े आई जो तिस पावै सोई करसी हुक्मना करना जाई सो पात साहो साहा पात साहब सब्सक्राइब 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 दोई दाई दाया, खेलाई सगल जगत, चगी आया, बुरी आया, बच्चे तर्मु दूर, कर्मी आप अपनी के नेड़ा के दूर, जिन्नी नामत आया, गए मसकत काल, नानकते मकुझले, केती छुटी नाल, जिन्नी नामत आया, गए मसकत काल, नानकते मकुझले, केती कि नाले वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की फते हुआ एकोंकार सपना करता पुरत निर्पो निर्वेर अकारा उरत अजुनी से भं गुरु परसाद जापर आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच ना हो वई जे सोची लखवार चुपए चुप ना हो वई जे लाए रहा लवतार पुखिया पुख न उतरी जे बनना पुरिया पारन सहस्यान पालक हो है ता एक न चले नाल किव सचिया रहो ये किव कूडे पुटे पालो उक्म रजाई जलना नानक लिख्याना पर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले सदा सदा जपी तेरा नाम सदा सदा जपी तेरा नाम सत कुर पाई पै कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले मन का नियंतर वस तुखा लास होए मन का नियंतर वस तुखा लास होए मन का नियंतर वस तुखा लास होए हत दे आप रख्व्या पै पौना पोए हत दे आप रख्व्या पै पौना पोए सदा सदा जपी तेरा नाम सट गुरपाई पै कर किर पा किर पाल आपे बख्ष ले पर गिरबा गिरबा अज़ आपे भख्ष ले कुण गावा दिन रे ये तै कम लाए कुण गावा दिन के बिरे ये ने धानी रे गामाए धानी दाबाई गापमागा दिना तुरे दानी बारे सार नीर गार दे, दे, देने ले, दे, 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 गुण का वा, गुण का वा, गुण का वा, गुण का वा, तिन रे, विसर नाही दाथार, अपना नाम दे हो, अपना दाम दे हूँ, अपना नाम दे हो, अपना दाम दे हूँ, गुण गावा तिन रात, गुण कावा तिन रात, गुण गावा तिन रात, गुण गावा तिन रात, नानिक चाओए हो, नानिक चाओए हो, रेन दिनस परभात, तु है ही कावना, तु है ही कावना, तु है ही कावना, गावना, तु है ही कावना, रेन दिनस परभात, तु है ही कावना, जी जन्त सर्वत, नाओ तेरा क्यावना, अपना नाम दे हो, अपना नाम दे हो, अपना नाम दे हो बुण गावा दिन रात बुण गावा दिन रात नानक चाओ यहो नानक चाओ यहो नानिक चाओए हो, नानिक चाओए हो गुण गावा दिन रहे, एत्य कम लाए संत जना तै संग हो में रोग जाए संत जना तै संग हो में रोग जाए सदा सदा जपी तेरा नाम सत कुर्पाएं पैर पर किरपा किरपाल आपे बक्ष ले पर किरपा किरपाल आपे बक्ष ले सर्ब निरहतर खसम एको राव रहया गुर्पर साथी सच सचो सच लहया गुर्पर साथी सच सचो सच लहया सदा सदा जपी तेरा नाम सत कुर्पाएं पैर कर किरपा किरपाल आपे बक्ष ले कर किरपा किरपाल आपे बक्ष ले दया करो दया दे अपनी सिफ्ट दे दया करो दया दया करो दया दे अपनी सिफ्ट दे दर्शन देखने हाल नानिक पीत ये है सदा सदा जपी तेरा नाम सदा सदा जपी तेरा नाम सत गुर्पाई में कर किरपा किरपाल आपे बख्ष ले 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 सत्तना शत्तना शत्तना जी वाहि गूरु आपे बख्ष ले सत्तना शत्तना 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 जी वाहि गूरु आपे बख्ष ले सत्तना शत्तना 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 जी वाहि गूरु आपे बख्ष ले सत्तना शत्तना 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 जी वाहि गूरु आपे बख्ष ले कर दो कर दो चूट ना बोलिये बोलिये सच करम चूट ना बोलिये चूट ना बोलिये बोलिये सच करम बोलिये सच करम बोलिये सच बोलिये सच बोलिये सच चूट ना बोलिये बोलिये सच करम बोलिये बोलिये सच करम बोलिये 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 सच करम जे जाना मन जाने तुम ना आये तुम ना आये जे जाना मर जाये तुम ना आये कुम ना आये कुम ना आये जे जाना मर जाये जे जाना जे जाना मर जाई है पुमना जे जाना जे जाना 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 इस शबद की पंतियां बहुत मुश्किल है मैं जानता है इसलिए शबद की बीच में थोड़ा सा बताता है शेख फरीज जी शेख फरीज जी हर पंते में हमें मौत याद दिला रहे है के मरना है आज मरना है अब मरना है कल भी मरना है मरना तो है यह हर पंते में मौत याद दिला रहे है टाके में कुझड़ियां बनो मचंद़ियां के टोक रोक काबू में कर अपनी इंद्रियों को जो तोरे मन में आग मचा रहे हैं प्यार से वह लिया धर्ग उर्डार क्यों क्योंकि यही एक जनम है जिसमें तू प्रभू से मिल सकता है और मिलने का अगर तुझे मिलावा करना है उससे तो इन इंद्रियों को काबू में कर गए क्योंकि मर गया तो बात खत्म हो जाएगा ताके में कुझड़ियां मनें मचंद़ियां जे जाना मर जाएगा कुमना आएगा अब समझ गये हैं कि मर जाने और वापिस नहीं आना तो जूटी दुनिया लाग ना आप वन जाएगा तो इस दुनिया के चक्कर में मत पड़ इन इंदरियों को काभू में कर क्यों और इस शबद का जो सार है दो पंक्तियों में अगर समझ नहोँ तो मरना सच और जीना जूट प्यार से वेलिया धनुट पर ये सब क्यूं समझा रहे हैं शेक परीज जी क्यों आई ये दो पंक्तिए हैं पड़े और समझ दे की कोशिश करें शेक परीजी बार बार हमें मौत को याद दिला रहे हैं क्या कारून है हर पंगती में मौत को याद दिला रहे कि तुने मरना है तुने मरना है क्यों आईए सर्वेंटी सेख है आती जग नकोई धिर नहीं इस जग्र में ऐसा कोई भी निद्था पैदा नहीं हुआ जो हमेशा की लिए जीवित रही जिस आसन हम बैठे केते बैश गया परिज जी कहती है इस वक्त जहां तू बैठा हुआ यहां पर नग जाने कितने बैठ पर चले गए जिस आसन हम बैठे केते बैश गया माप उस बचन किया करते थी थी जहां पर हम पैर रखते ने एक पैर हजारों कोपड़ियां महाँ पर दबी होई धर से वह लिए लंगुरनाले लंगुरनाले इतने लोग आकर चले गए थी बार बार मौत जाद दिला रहे हैं क्यों है इस बात को समझने के लिए के बार बार फरीद जी मौत को यान क्यों करा रहे है क्या पैगान देना चाहते है हजरत मुहम्मद साहब रोज सुबा शाम परवचन की अखिय देते बहुत सारी लोग सुनने आते रहे बहुत समा बेत गया एक दिन हजरत मुहम्मद साहब कहने लगे कि इतने समा होगे आप लोगों को सत्संग सुनते हो परवचन सुनते आज मेरा मन है एक एक आदमी उठकर आए खुद अपने मेरे पास और अपने मुख से मुझे बोलकर एक एब एक गुणा छोड़ कर जाए मैं लिखूँगा कि कौन सा एब कौन सा गुणा इसने छोड़ा सत्संग करने का अर्थ तो यही है ना कि हमारे गुणा कम हो जाए हमारे अंदर जो एब है वो खतम हो जाए मुहम्मद साब लिखने बैठ गए एक एक आदमी आता गया अकेले में अपना गुणा बनाता बताता गया कुछ लोग तो वहां से पीछे से भाग गए कि कौन लिखाएगा मुहम्मद साथ अब कुछ लोग आये जिन्होंने नाम लिखाया एक आदमी बैठा है सारे चले जाए मुहम्मद साब ने उसे अपने पास बनाया कहने कि तुने ने लिखाया बच्छ वो आदमी कहने लगा मैं ये सोच रहा हूँ कि कौन सा गुना छोड़े तो कि मेरी समझ में नहीं आ रहा है मैं कौन सा गुना छोड़ो आप मुझे बता दीजिये मैं कौन सा गुना छोड़ो वो मैं छोड़ दूगा एक छोड़ दूगा आपके कहने पे सिर्फ एक वो बताने लगा कि मैं शराब प्यता हूँ शराब पेने के बाद मैं पोठे पे जाता हूँ बदकारी करता हूँ उसके बाद आदी रात को चोरी करने निकल जाता हूँ शराब पेने के बाद मैं कोई नो कोई बहाना बना देता हूँ किसी को नहीं पता कि मैं छोड़ हूँ और मैं यतने गुनाह करता है, आपको बताएगा, आप बताएगे इन तीनों में से कौन सा छोटा, हजरत मुहमद सब कहने लगे तेरी नजरों में ये सबसे बड़े गुनाह है, वो कहने लगा हाँ, मुहमद सब कहने लगे और छोटे छोटे गुनाह कौन से करता है, कहने किसी के पैसे ले लिए वापिसे नहीं देना पीछे से लोगों के निंदा करना जूट बोलना मुहमद साब रुप गए कहने कि क्या कहा जूट बोलना मुहमद साब कहने कि बाकी सब करता रहे शराप पेता रहे कोटे पर जा चोरी कर पर एक जूट छोट दे प्यार से बोलिया धन गुर्णा ने कर ऑख कहने लेका यह तो बहुत चोटा गुणा है जूट बोलना मुहमद साब कहने कि बस मेरी बात मान मैं तुझे बड़ा गुणा छोटने के लिए कहता ही नहीं हो तो सिर्फ जूट बोलना चूट वो बड़ा मनी मन परसंद हो कितना असान है शराब भी पिलो कोटे पर भी चले जाओ चोरी भी कर लो सिर्फ जूट ही नहीं बोलना लिख कर दे दिया कि आज के बाद मैं जूट नहीं बोलूगा कौमत सब करें लगे मर जाना पर जूट मत बोलूगा उसने लिख कर दे दिया कि आज के बाद जूट नहीं बोलूगा यार सिवलिय दन गुर्णान अब रात होई शराब का प्याला हांद ले पकड़ा पीटी कोटे पर भी चला गया सुबह जब घर आया अज चुप है मुझ से जूट निकल नहीं डा सच बोल नहीं सकता चुप है घरवर ने सोचा लगते किसी परिशानी में यादा ना पूछू उसने दूसरी बार नहीं पूछा और वो पूरा दिन सोचता रहा आज तो मैं चुप रहा बच गया पूरा दिन सोचता रहा विचार करता रात हुए दूसरी जैसे ही शिराब पे ने बैठा मन में ख्याल आया अगर शिराब पे तो कोठे पे जाने का भी मन करेगा पूरा दिन सोचता रहा विचार करता और घरवाली को क्या जवाब दूगा आज नहीं छोड़ेगे लिए पूचाए कि तो जूड बोलने ही सकता सच में बतानी सकता तो शराब भी नहीं पी और जब शराब नहीं पी पोटे भी नहीं गया अब आदी रात हुई सब सोगाए घरवाले तो चोरी करने निकला जैसे ही बार निकला मन ने सोचा अगर सीपा दर के वापिस आजा कई दिन बीट गए एक भी पाप नहीं कर सका प्यार से वह लिए धन गुर नहीं अब कई दिनों के बार जो हजरत मुहम्मद साब के पास आया तो मुहम्मद साब मुस्कुरा रहें कहें लगें कैसे हैं तेरे बाकी के सारी गुना कहें लगा कौन से जड़ है सारे गुनाहों की जड़ है जूट प्यार से वह लिए धन गुर ना न गन गुर ना जिस चीज को हम बहुत चोटा समझते हैं हमारे लिए जूट बोलना कोई बात ही नहीं आम है हमारे जिन्दगे में पर गुरु के नजर में बहुत बड़ी बात है बहुत बॉलिये सच्टर जोर से वह लिए धन गुर नानक जोर से वह लिए धन गुर नानक ऐसा नहीं है कि हम सच नहीं बोलते हैं सच बोलते हैं पर वहां जिससे दूसरे का नुक्सान हो जाए जोर से वह लिए धन गुर नानक जूट वहां जहां हमारा लाब हो जाए फैदा हो जाए सच वहां जहां दूसरे का नुक्सान हो जाए बोलते जरूर यह जो मर्चंट नेवी के जहाज होती है जहां पर लोग काम करती है इस शिप पर इनकी विवस्था इस प्रकार की होती है कि वहां पर एक डैरी रखी होती है कि हर आदमें एक दूसरी के खिलाफ उसमें कुछ लिख सकता है कोई गलती देखे किसी को करते हुए कि ड्यूटी के वक्त सो राज रहा है तो कोई भी जाकर वहां लिख सकता है कि फलाना आदमी इस वक्त ड्यूटी पर सो राज है इससे काम के एफिशेंसी बढ़ती है जो उपर लोग बैटे होते हैं बाद में तैकिकात करती है और उने सेजा देती है जो अँना इनाम देती है उसे साबसी बड़े से बड़ा ओधे वला आदमे छोटे के बारे में लिख सकता है जहाज पर कप्तान ने देखा कि एक आदमी जिसकी राद की डूटी है वो नशे में दुत है शराब में कर उस ने उस डैरी में लिख दिया कि रात को ये आदमी शराब में नशे में दुत था सुबह जब उस आदमी ने डैरी में अपना नाम पढ़ा कि मेरे बारे में लिखा है तो कैप्टाइन के पास किया कैप्टन से जाके कहता है मुझे मेरी गलते की माफिय दे दो आपने जो लिखा है ठीक लिखा है पर थोड़ा सा उसमें जोड़ दो कि तीन साल में पहली बार मैंने ऐसे किया है कि हर से ओल यह दन गुर ना ना यह तो गलत फहमी हो जागी कैप्टन कहने लगा नहीं यही सच है जो मैंने लिखा है उसने बहुत मिन्यते की कि मैंने तीन साल में कल रात को पिया सिर्फ इतना लिख तो मैं यह नहीं कह रहा है कि मैंने नहीं शराफ पिया पर तीन साल में पहली बार पिया यह तो लिख दा पर कप्तान नहीं माना के जो मैंने लिखा है वो सच है वो सच था पर पूरी बात नहीं लिखे प्यार से वो लिए धन गुर्णान अब नाविक के बारी आई उसे ने किताब में लिखा कि आज रात को कप्तान ने शराब नहीं पी प्यार से वह लिए धन गुर नाने आज रात को कैप्टन ने शराब नहीं पी अब जब कैप्टन ने रेश्टर पढ़ा किने लगा इस बात से तो बलत फैमी क्रियेट होते है कि आज नहीं पी इसका मितलब मैं रोज पिता हूँ प्यार से वोलिय धन गुर्णाना कहने लगा पूरी बात लिखो वो कहने लगा जब आपने पूरी बात नहीं लिखी मैं क्यों लिखो जो लिखे है वही सच है कहने का भाव दोनों सच बोल रहे हैं पर दोनों का सच जूट के बदाबर जूट के बदाबर ये जो आज का परकरण है सच और जूट ये इतना आसान और इतना कॉमेंट परकरण नहीं है साथ संच बहुत गैराई से समझना पड़िँगा सच क्या है और जूट क्या है कई भर सच बोलने का bude भी बहुत बड़ा पाप है तो कई जगा पर जूट बोलना भी कई पाप सच से बढ़कर है प्यार से वह लिए धन गुरुनाने सच और जूट को समझना अनचे सच के पैचान अगर नहीं हुई तो बहुत बड़ा अपराद हो सकता है ना चाहते हुए भी आपने सच बोल दिया जो देखा वो भी पाप बन सकता है प्यार से बोलिए धन गुरुनाने धन गुरुना आई है दो पंक्या परें फिर विचार आपदें जूब्र ना भो रुनिए जूब्र ना भो रुनिए जूब्र ना भो रुनिए जुथे ना भो रुनिए staterंस गोनिये सक्तर जूब ना हो उसारे जूब ना गोनिये गोनिये सक्तर गोनिये सक्तर गोनिये सक्तर गोनिये सक्तर जुद ना मोनिये हम अपने स्वारत के लिए सच गोलते हैं अपने स्वारत के लिए जूट गोलते हैं एक सादू नाम जपने वाले हैं इसने लंबा सफर तै करना है अपने लिए चार रोटियां बनाएं चार रोटियां बनाकर जंगल में सफर करना शुरू करते हैं रास्ते में एक सवारती हाद भी मिल गया हैं अब सादू के नजरों में तो सब सादू प्यार से वो लिए धन को अपना है सादू ने मन ही मन सोचा कि चार रोटियें बांट कर खाने में अनन्द आएगा दो मैं काऊंगा, दो इसे दोगा, दोने कपेट भर जाएगा दोपहर के वक्ते, उसने उसे कहा, सादू ने आदमी से, कि रोटियों के पास बैठे, मैं नदी में इशनान करके आता हूँ, फिर आकर बांट कर खा लेंगा वो स्वार्थी आदमी था, उसने देखे चार रोटियों एक रोटियों निकाल कर खा गया, त्यार से वह लिए धन बता हूँ, पर तीन बांट कर रख लेंगे, त्यार से वह लिए धन बता हूँ सादू वापिस आये, रोटियों गिनी, तीन, कहने लगा मैंने तो चार बांट कर, रोटि तू ने खाई है, वो कहने लगा नहीं मैंने नहीं खाई है, सादू चुप कर गया, सादू ने फिर भी खुद एक रोटियों ली, दो रोटियों उसे दिया, जार से वह लिए धन करने लगा नहीं, तेरा अधिकार दो रोटियों करें, मैंने मने में सोचा था, खुद एक खाई, दो उसे दिया, अब सादू अब सादू आगे चल रहे हैं, नदी आगए, पानी चड़ा है, वो डर रहा है कि नदी कैसे पार करेगा, सादू करेने का घबरा मत, नाम की बर थोड़ी देर बाद आगे शेर आ गया, वो घबरा गया, स्वार्थी इंसार, सादू करने लगा, विश्वास रख नाम की ताकत पर, राम नाम का जाप किया, शेर प्रणाम करके चला गया, पहर से वह लिए दन गुरना, अब सादू ने कहा, जिस नाम की बरकत से, नदी से बचे हैं, शेर से बचे हैं, तुझे उसका वास्ता, सच बता, कि वो रोटी तुने खाई थी, वो कहने लगा, मैंने नहीं खाई थी, मैं सच कहा, प्यार से वह लिए दन गुरना ने, अब थोड़ा आगे बढ़े, तो एक सोने की मुरू की थैली मिले, सादू ने उसके च दो हिस्से, दो हिस्से स्वार्थी आदमी को दिये, एक खुद रख लिया, वो स्वार्थी इंसान कहने लेगा, एक छोड की रहे हो, कहने लेगा, जिसने चौती रोटी खाई है, वो हमारे पास महीं कहीं पर है, सादू कहने लगा, जिसने चौती रोटी खाई है, वो हमार धन्गुर्णान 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 धन्गुर्णा पर होना क्या चाहिए इतिहास में से पता चलता है कि होना क्या चाहिए सच किसे कहते हैं जूट किसे कहते हैं अगर इसकी समझ आ जाएं तो जूट बोलना भी पुन्य हो सकता है और सच बोलना भी पाफ पहर से बोलिया धन गुर्नान गुर्णान गुरु गोविन सिंग जी महाराज माच्छिवारे के जंगलों में बैठे हजारों के तादाद में मुगल सेना उन्हें ढूंड रहे कुछ सिंग साथ में उस वक्त वहाँ पर दो पठानों का नाम आता है इस थे इतिहास में नभी खां और गनी खां ये दोनों गुरुगोविन सिंग जी महाराज के पास आए बेंते की बाच्छा हम आपको पालकी में बिठा कर जहां पर आपके सिक्छे हैं महां छोड़ा तो अब हमारी बेंती कबूल करो गुरुगोविन सिंग जी महाराज पालकी में बैठ ले आगे नभी खां और गनी खां ने पालकी उठाई है पीछे से दया सिंग ने और धर्म सिंग ने पालकी उठाई है रास्ते में मुगत सल्टनत के हर आदमे हर सिपाही बार बार पोच रहा है पालकी में कौन है ये कहते हैं उच के पीर है पेहर से वह लिए दन गुरुनाद जूट बोल रहे हैं के उच के पीर बैठी हैं अंदर हज की यात्रा करके आई हैं बहुत कमाई वाले पीर है उच क पीर है तो पीर का नाम से उनके वो जाने देती हैं ये बड़ी लंबी घटना है बीचे में बहुत कुछ हुआ पर दास इस वक्त ये परकरन बर रहना चाहता है जब उन्होंने पालकी उतारी गुर्गोविन सिंग जी माराज को जहां पहुंचाना था वहां पहुंचाया गुर्गोविन सिंग जी माराज ने पालकी से उतर के एक सवाल किया नभी खां गनी खां सारे रास्ते जूट बोलते आए हैं सारे रास्ते बताओ जो तुमने बोला वो सच था के जूट यार से बोलिए धन गुर्णा दोनों ने हाद जोड लिए पाच्छा आपकी संगत क हमें पता है सच क्या है और जूट क्या है हमें पता है जिस जूट बोलने से सच बच जाए जिस जूट बोलने से सच की जीत हो जाए वो जूट सो सच के बराबर भार से बोलिए धन गुर्णा दन गुर्णा और जिस सच बोलने से सच की हार हो जाए वो सच सो जूट के बरा सच की जीत है, इसलिए हम आपकूट सच से बड़ा है, प्यार से बोले धन गुर्नान गुर्णान गुर्गोविन सिंग्जी माराज निकाशावार, तो कि सच था, अब दूसरी तरफ आ जाईए, गंगु ब्रामन हाथ में जनवु पकड़ कर थानिदार से कह रहा है, कि मैं सच बोल रहा हूँ, कसम खा रहा हूँ, चार सहब जादे सब ने देखी है पिचर मेरे ख्याद से, गंगु ब्रामन क्या कह रहा है थानिदार से, कि मैं कसम खाता हूँ जिनेंको अपने धर्म की सच कह रहा हूँ कि गुर्गोमिन सिंग जी माराज के दोने छोटे पुत्र और गुर्गोमिन सिंग जी माराज के माताजी मेरे घर में छीपे बैटे उन्हीं गिरिफ़तार करो और मुझे सरकारी इनाम दो प्यार से बोलिए धन गुर्णानिक, अब वो धरम की कसम खा रहा है, सच बोल रहा है, पर सौ जूट के बराबर है, प्यार से बोलिए धन गुर्णानिक, सच की पहचान नहीं है जिसे, वो तो कहेगा कि गंगु ग्रामन सच बोल रहा है, पर नहीं, इसके सच बोलने से तीन क इम्ती जाने खतम हो जाएंगे प्यार से बोलिए धन गुरुनानक इसका सच जूट से भी बुरा है क्योंकि क्या कह रहा है गुरुगोविण सिंधी माराज के छोटे पुत्रों को दिवारे में जिंदा चिन्वा रहा है सच बोलकर भगवान शरी कृषन क्या किया था महाँ भारत में क्या किया था युदिश्ठर से कहा जाकर दुरुनाचारे से कहो अपने गुरु से कि उनका पुत्र अशुवत थामा मर गया है कहा था युदिश्ठर कहता है मैं धर्म राज हूँ जबसे मैंने जनम लिया है अब तक मैंने जिन्दगी में कभी जूट नहीं बोला अब मैं जूट कैसे कह दूँ तो भगवान चरी क्रिशन ने समझाया सच को पैचान जिस जूट बोलने से सच जीत जाए वो जूट सच से भी बड़ा प्यार से बोलिये धन गुर्णान इस बात को ध्यां से समझिए सच क्या है और जूट क्या है एक छोटे बच्चे का जनम हो यह सची घटना है छोटे बालक ने जनम लिया जनम होते ही उसके दोनों हाथ ही नहीं दोनों हाथ पर उसका मन थोड़ी सी होस संबाली भक्ती में डूबा हुआ मन जैसे कोई भगत ही आया हूँ नाम जिपने वाली शक्सिया हमेशा जूड़ा रहता है प्रमात्मा के नाम में पर दोनों हाथ नहीं होस संबाली पता चला कि विश्वा मित्तर जी गाओं में आये है कि हरसे बोली अदन गुर्णा भागा चला गया उनके पास कि मेरा एक प्रश्न कि मेरे संसकार मैं समझ रहा हूँ कि पिछले जनम के सादू के कि नाम जब रहा हूँ मेरा और कहीं चीज़ में मन नहीं लगता पर मुझे किस चीज़ की सजा मिली है कि जनम से मेरे दुनों हाथ ही नहीं पियर से बोली अदन गुर्णा तो विश्वा मित्तर निका तुझे सजा मिली है सच बोलने की पियर से बोली अदन गुर्णा वो कहने लगे सच बोलने की सजा विश्वा मितर कहने लगे चाहे कितनी भी भक्ति कर लो अगर ये पैचान न हुई कि सच क्या है और जूट क्या है जिसे ये पैचान न हुई उससे पाप हो जाएंगे प्यार से वो लिए धन गुर्णान गुर्णान प्यार साथ के सवे नदी के पास एक पत्थर था उसके उपर बैटकर तो सिमरन कर रहा है जुड़ा बैठा था एक आज में भागा भागा आया तेरे पत्थर से टकडा कर गिरा तेरी आँख तुली तो उन्हें पूछा कौन है वो कहने लगा मैं चोर नहीं पर राजन हुकम दे दिया है कि चोरी के सजा इसे सारी जिन्दगी काल कोटली में डाल दो या जहां मिल जाए फासी पर लटका दो पर मैंने चोरी नहीं किया है राजगराने में मुझ पर जूटा इलजाम लगा विश्वा मितर जी कहें लगे तुने अपनी अंतर यामता से देख लिए कि ये सच बोल रहा है वेहर सिबली है दन्गुर्नाने तु भी जान गया कि ये सच बोल रहा है इसने चोरी नहीं कि सैनिक इसके पीछे पढ़िये इसने बेंती की मैं जारी के पीछे चिप रहा हूँ सैनिकों को बताना मत वो जारी के पीछे चिप गया अब सैनिक आए कहने लगे महापुर्शों बताईए मुझे चोर आये था किस तरफ गया है कहा है अब तू सोच में पड़ गया किया करण और तूने सोच सोच कर अपने मन में यही सोचा कि मैं सच का साथ दूँगा प्यार से वो लिए धन्गुर नाने करण धन्गुर नाने करण तू कुछ बोला नहीं ना सच ना जूट पर तुने इशारा कर दिया कि चोर वहाँ छिपा हुआ है प्यार से वो लिए धन गुरना ने कि इशारा कर दिया तुने इशारा किया किसे हाथ से तो तुझे ये सजा मिली है कि तेरे दुनों हाथ ही नहीं है इस जनब ना प्यार से वो लिए धन गुरना ने कि सच था सच से बड़ा होता ना तुने जून बोला तुने उल्टा उसे बरवा दिया धर से बोलिया धन गुर्णानक तो उसकी सजा तुझे निरंकार ने दिये कही जन्य में तेरे दुनों हाथ ही नहीं है धर से बोलिया धन गुर्णानक धन गुर्णानक सच क्या है जूट क् बहुत जरूरी है बड़े सर लगता है बात इसा चौर जूट पर इसकी पहचान ना हो तो अपराद हो जाएगा प्यार से वह लिए धन गुर्मा आये दुपक्तिया को बोले शेक फरीद पियारे अलब लगे पियारे अलब लगे बोले शेक फरीद पियारे अलब लगे पियारे अलब लगे पहता नहुशी जाद निमारी गोर करे निमारी गोर करे निमारी गोर करे निमारी गोर करे तूपना बोलिये, तूपना बोलिये, मोलिये सत्तर, मोलिये सत्तर तूपना बोलिये, मोलिये सत्तर, मोलिये सत्तर तूपना बोलिये, मोलिये सत्तर, मोलिये सत्तर अब सच बोलने वाले भी दो परकार के होते हैं दो परकार के लोग होते हैं सच बोलने वाले तो एक ही तरह की होते हैं एक तो वो जिन्होंने सच जान लिया पर बोलने की हिम्मत नहीं हुए सच जान लिया चुप कर गए क्योंकि उन्होंने देखा जिस जिसने भी सच बोला दुन्याने उसे जिन्दा नहीं छोड़ा हजरत इसा ने सच जान लिया शूली पर चड़ना पर गए सुकरात ने सच बोला जहर का प्याला पीना पड़ गए सच लोगों को बरदाश नहीं होता दो परकार के लोग होते हैं एक सच जानते हैं बोलते नहीं और दूसरे वो जो सच जानते भी हैं और सीना ठुपकर बोलते भी हैं प्यार से वो लिए धन गुरुनार भुलेशा कहते हैं कि मैं सच जान गया हूँ मैं सच जान गया हूँ पर मैं बेवकुफ नहीं हूँ जो सच बोलूँ भी हर से वो यह दन गुरुनार नकुकि मैं मरना नहीं चाहता है जिस जिसने सच बोला वो मर गया उसे मार दिया लोगों नही乾 क्यों मार दिया जहां पर सच आकर खड़ा हो जाता है जूट नीची हो जाना सच जूटे इंसान के उपर से निकल जाता है और जूटे इंसान के अंकार को अपने सर पे उपर कोई भी अच्छा नहीं रगता जहां पर सच खड़ा हो जाएगा आप समझ लिजिए जहां पर पंदरा अद्नी बैठे हैं जूटे है यह सच है अपने अंदर की रोश्न होती है ज्यान बता है सच बोला गुरु नानक पाशा से लेके गुर्गोविर सिंग जी महाराज ने और सारा इसी कितिहास पर ओलो सारा जीवन शंगर्ष से बढ़ा हुआ है सच बोलते रहे गुरु अरजेंदिव जी महाराज ने तत्ति तयू पर वैटना मंजूर कर लिया सच का साथ नहीं छोड़ा प्यार से वोलिया धन गुर्णानक नानक ने चांदरी चौक पर अपना सीज कलम करवा लिया कलम करवा लिया पर सच का साथ नहीं छोड़ा गुरु गोविन सींजी महाराज ने तो अपना सरबंस ही वार दिया पर सच का साथ नहीं छोड़ा प्यार से वोलिया धन गुर्णानक धन गुर्णानक धन गुर्णानक धन गुर्णानक धन गुर्णानक अपाहो सतवर्डी, सफवट ए जिनंऊ हो जी का हiral पांड़र चात है मुझे ऐसा जिनंऊ लाके दे पंडीत बोलते हैं ऐसा जिनंऊ कहां से मिलेगा थार से वो लिया धन गुरुनानक पर लोग कहते है गुरुनानक पाष़चा जिन vergeऽ नहीं इसी जिन्हें को बचाने के लिए गुर्तेग बादर सहीब जी ने अपना सीज कलम करवा दिया ध्यार से बोलिए धन गुर्नानक गुर्तेग बादर सहीब जी से सवाल पूछा औरंग जीब ने कि आप क्यों लोगों के लिए मरने के लिए त्यार हो जन्यों के लिए तो गुर्त एक बादर सहजी ने जवाद दिया कि गुर्णानक पाश्चा ने जबरदस्ती जन्यों पहना नहीं था हम जबरदस्ती उतारने नहीं देंगे भार से बोलिए धन गुर्णानक और इस सच को साथ दिया और अपना सीज कलम करवा लिया हिंदू धर्म की रक्षा के लिए धार से वो लिए धन्गुर्णानकु जो सच्चा इंसान होता है उसे में दो गुड़ होते हैं निर्भाव और निर्वैं महा पुर्शों के बचने हैं सच के अंदर दो ये सिफ्त है सच के सचे इंसान के अंदर ये दो कूट कूट कर भरे होते हैं ना उसे किसी का डर होता है ना उसका किसी से बैर होता है भार से वो लिए धन्गुर्णानकु मन्सूर मन्सूर ने जान लिया सच क्या है कह दिया उसके उसने एक आवाज दी अनहल हक अनहल हक का भाव क्या है अनहल हक का भाव है भगवान मुझ में है इसलिए मैं ही भगवान हूँ पहर से वो लिये धन गुर्णा ये बात सची है उसने अपने अदर प्रगट कर लिया भगवान को और कहने लगा कि मैं ही भगवान हूँ पर यह सच किसे को बरदाश नहीं हूँ यह से वह लिए धन गुर्णान को कटर लोग कहने लगे अपनी बात वापिस ले वरना तुझे सजा देंगे अनसूर कहने लगा सजा दे नहीं है तो दे दो जो सच है मैं मूँ बेहन करना अब कैसी सजा दी गई सची यहां पर इस बात का पता चलता है इस घटना से कि सचा आदमी सचाई के लिए क्या कर सकता और सच्चे आदमी जुख सिर्फ एक बात का होता जब कोई दूसरा सचाई के मारे को छोड़ के जूट का माँख पकड़ ले जो सचा हो जब सच ये देखता है तो उसके आँखों में सियास हो जाती है भार सिवो लिए धन गुरुनाद जब किसी को सच का साथ छोड़ते हुए देख ले सचा आख लोई तो उसका मन दोता है इसलिए मापुर्शों के बचन है के मुझे इसलिए बुरा नहीं लगा के वो मुझे से जूट बोल गया के मुझे इसलिए बुरा नहीं लग रहा के वो मुझे जूट बोल गया मुझे इसलिए बुरा लग रहा है कि आज के बाद नो उस पर कभी विश्वास नहीं कर पाऊंगा द्यार से वो लिये दन गुर्णा नहीं करें हम जूट बोलना बड़ा असान समझते हैं पर यह नहीं समझते हैं हम अपने विश्वास यह ता एक खोड बैठ करें जिसको एक बार जूट बोलो काम नहीं करो दो बार जूट बोलो काम नहीं करो तीसरे बार आप आकर बोलो गए में तो विश्वास नहीं करें कभी नहीं करें मंचूर ने कहा अनहल हक सजा क्या हुई कि सारे शेहर में गुमाया जाए लोग उसे पत्थर मारे, हर आदमे को पत्थर मारने का हुकम मारना पड़ेगा पत्थर और जब लहु लुहान हो जाए ना मरे तो चौंक पर लाकर, चौराही पर लाकर, शूरी पर लटका दे तहां से वो ये धन गुरू ना अब मंसूर को गुमाया जा रहा है, सारे शेहर में लोग पत्थर मार रही है शरी लहु लुहान है, पर मंसूर हस रहा है दर्द महसूस ही नहीं कर रहा है इतना सच के साथ जुड़ा हुआ है, कि दर्द महसूस ही नहीं हो रहा है लोग फथर मारते जा रहे हैं, फथर खा रहा है, शरीर फट रहा है, और मंसूर हसे रहा है, इतने में अचानक एक फूल आकर मंसूर को लगा, एक फूल, जैसे ही वो फूल लगा, मंसूर जोर जोर से रोनी लगा, भी हसे वो लिए दन गुर नानकू, दन गुर नानकू, दन देखा शिवली ने देखा मेरे फूल मार रहा है लोग पथर मार रहे हैं तब तो रोया नहीं मेरे फूल से की रोने लगा पास में गया सवाल किया मनसूर लोग तुझे पथर मार रहे हैं तो रोया नहीं मैंने तो फूल मार रहे हैं क्योंकि हुकम है कुछ नो कुछ मारना प है जो मैं कह रहा हूं तो खुद सचा है सच जानने के बाद भी तुने सच का साथ छोड़ दिया चाहें तुने फूल मारा है उन्होंने पत्थर मारा है मेरे लिए दोनों समान है पर मैं रोया इसलिए कि तुने भी जूट का साथ दे दिया अब आखरी बाद वैगे समाप्ती काद अधुने के हमने सच बोलना चाहें जूट नहीं बोलनाक चाहें पर यह छूटे कैसी हमारा जूट है हमें तो आदर पड़ गे हम तो बे मतरब जूट बोलते रहते हैं बिना किसी कारण के हमारा सभाव बन क्या है और यही सभाव हमें एक दिम डुबो दे गा अब इससे बचे कैसे तो इतिहासी गटने गुरुरुजंदीर जी महाराज के बचे ने शायद दास ने पहले एक बार सुना ही भी आए गटना शौट में सुना कर समाकते करता हूँ क्योंकि समय बहुत हो गया है गुरुजंदीर जी महाराज के पास इस साके से बहुत बड़ा ग्यान मिलता है साच जो गुरुजंदीर जी महाराज कह रहे हैं शुरू किया है कि रोज मैं कितने जूट बोलता हूँ मैंने एक नोटबुक लगा लिए बे मतलब जूट बे मतलब और कल मैंने एक जूट बोला धार सिवल ये दन गुरुना ने इतने से कम हो गया एक पे आगया हूँ अगर ध्यान डखेंगे गुरुजेंद्र जी महाराज ने जो बात बता ही सिर्फ मैंने वही किया गुरुजेंद्र जी महाराज बैठे एक गाउं का चौधरी कुछ लोगों के साथ आए गुरुजेंद्र जी महाराज कहते है चौधरी सब शराब तो नहीं पिते महाराज जूट क्या बोलना आपसे बार तो जूट बोलते ही हैं आपसे क्या कहना है चौधरी पन बेना शराफ की कैसे चल सकता है जो लोग भी आते हैं उन्हें शराफ पिलानी पढ़के पीनी पढ़ते है तो भी तो गाउं के चौधरी है तो गुरोजेंद्र जी महारेज कहते हैं फिर जूट भी बहुत बोलते हो दो कहने लगे बिना जूट बोले तो हो ही नहीं सकता काम एक बार शराफ पिये बिना काम चल सकता है जूट बोले बिना काम नहीं चलेगा है गुरोजेंद्र जी महारेज कहते हैं जूट बोलना गुर्वर्जे दिवजी महाराज कहने कि एक काम कर सिल्के काम एक कित नोटबुक लगा ले, एक किताब लगा ले तारीक लिख और अंगर उस पन्ने पे लिख कि आज तुने रात को बैठ के सोच कि तुने कितने जूट बोले दिन में अगले दिन फिर लिख यही करता रही है, महीने के बाद जब मस्या की दिन तु मेरे पास आएगा तो वो किताब लेके आज़ाना बस, कहने लगा इतना मैं कर लूँगा उस चौधरी ने किताब लगा लिए पहले दिन 17 जोटे, रात को लगे खुद पे शर्म आएगा, सोच ने लगा कई जगा पर तो ऐसे ही बोला है, ना बोलता तो भी काम चल जाता अब गुरुजदेवजी महाराज किताब देखेंगे, तो क्या कहेंगे, 17 जोटे एगि दिनी अगले दिन शरम आई, ध्यान रखा 15 जोट, 13 जोट, 11 जोट, करते, करते, महीना बेत गे उया, गुरुजदेवजदेवजी महाराज के पास आ रहा है गुरुजेंदुजी महाराज के लिए किताब लेकिया है उसने किताब अगेरा किताब गुरुजेंदुजी पढ़ रही है 17 जोट, 15 जोट ये तारीक को इतने जोट, इतने जोट और जिस दिन वो आया गुरुजेंदुजी महाराज के पास तारीक है पर कागज खाली है कुरॉम जेदेजी महाराज चाहने कि आज के जूट लिखे नहीं कहने दो महाराज आपके करपा सद्का आज जूट भोला ही नहीं जार से वह लिए दंगुर्णान जंगुर्णान बाबानन सिंग जे महाराज बचट किया करते थे बच्चा गलती तब करता है जब आसपास माता पिता की नजर ना हो उसके उपर पता है पिता देख रहा है तो बच्चा गलती करता ही नहीं अगर हम सिर्फ अपने मन को देखती रहे न हमारी आत्म अपने मन को देखती रहे कि क्या सोच रही है क्या करने जा रहे है क्या बोलने जा रहे है सिर्फ ध्यान दे करे कुछ न तो ये गलत काम करेगे हैं नहीं यहार से बोले धन गुर्णान ये मन गलत काम करेगा ही नहीं गुरु अरजिन दिवजी महाराज ने यही बात की किताब दे दी रिखने के लिए उसे ने नोट करना शुर किया कि मैं कितने जूट बोलता हूं उसके जूट खत्म हो गए, सच है मैंने करके देखा है, कल तक एक जूट था और आज गुरु की मेरे से शायद एक और बुलाओ गिना नहीं मैंने, बैटके सोचूँ धन गुर नहीं मैंने करके पर यह है, हम सब यह कर सकते हैं यह परकरन सुणके घर चले जाएगे और उसके उपर चलेगे नहीं जूट ना शुटा, तो कोई लाम नहीं और एक बात तो मन में एकदम दिड़ कर लो कि गुरु घर में आकर कम से कम बाबा नंची जी कहते थे साफ के टेड़ा मिना चलता है पर अपने जब घर में जाता है तो सीधा उपर जाता है तो कम से कम गुरु घर में कहते थे जब आते हो यहां पर तो जूट मत बोल दार से वो लिए धन गुर्णान एक जगा तो छोड़ दो ऐसी जहां पर जूट नहीं बोलना कम से कम और जो गुरु अरजन देव जी महाराज ने हमें रास्ता बताया है हर आदमी आजकल तो मुबाइल में नोटस आती हैं नोटस में नोट करते जाएए कितने जूट बोले किताब रखने के भी जरूथ नहीं मुझे गुरु अरजन देव जी महाराज के बच्चों पर भरोचा हम सब का जूट छूट जाएगा जो जो भी इस बात को फॉलो करें प्यार से वो लिए धन गुरु नान धन गुरु नान गुरु महाराज किरपा करेंगा दास पर भी हम सब पर सारी संगत पर भी कि हमारा जूट छूट जाएगा तोकि जूट छूटा सच अंदर परवेश कर जाएगा और गुरु नान पाश्चा के बच्चन के सच वर्प संतोख तीरत ज्यान ध्यान इश्यनान तहासे बोलिये धन गुर्णाने के जूट ना बोलिये वुनिये सच अंदर बोलिये सच अंदर बोलिये सच अंदर बोलिये सक्च, बोलिये सक्च, बोलिये सक्च बोलिये सक्च, बोलिये सक्च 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 बिदाओ दिये, बॉलिये सच करूँ बॉलिये सच, बॉलिये सच करूँ बॉलिये सच करूँ बॉलिये सच करूँ हमरे दोस्ट सबै तुम कावों आप हाथ दे मोई बचावों सुकी बसे मोर उपरवारा सेवक सिख सबै करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिये संपैरन को आज संगरिये पूरन होए हमारी आसा दोर पजन की रहे पे आसा तुमें चाड कोई अवर ना क्याओ जो पर चाओं सो तुम ते पाओं सेवक सिख हमारे तारिये चुंचुन सत्र हमारे मारिये आप हात दे मुझे उभरिये अर्ण काल का त्रासन वरिये भूजो सदा हमारे पच्छा सिर्यस पुझ जो करियो रेच्छा राक लेयो मुए राक नहारे साहिब संत साहिब बयारे देन बांद दुस्टन के हंदा नहो पुरी ततर कसकंता काल पाए ब्रह्मा वपतरा काल पाए सब जुवतरा काल पाए कर भिशन प्रगास्वा सग्द काल का किया तमासा जवन काल जोकी सिवकियो पेदु राज ब्रह्मा जोकियो जवन काल सब लोक सवारा यह सुकार है काए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जच्छन उप जायो आद अंते के अवतारा सोय गुरु समझेो हमारा नम्सकार तिस ही को हमारी सद प्रजाज ने आप सो आरे सेवकन को सेव गुन सुप जीयो संधरन को पल मोबद कीयो काट काट के अंतर की जानत पले बुले की पीर बचानत संतन दुख माई ते दुखी सुख पाए सादर के सुखी एक एक की पीर पचानत काट के पड़ पड़ की जानत जब उद कर्ख करा करतारा प्रजात तर्थ तब दे आपारा जब आ कर्ख करत हो कब हो जेते बदन स्रेच सबदार है आप आपनी मोजे उतार तुम सब हीते रहत निरालम नरंकार निर्वकार निरलम आध अनील अनादिय संब तांका मूड उचारत पेदा जांको पीव ना पाबद बेदा तांको करपान अन्माने दुख महा मूड कच पेद ना जान महां देव को कहत सदा शिवड नरंकार का चीनत नै पेव आप आपनी बुद है जेती अन्ट पेन पेन तोई तेती तुमरा लखा न जाई पसारा कहे कुछ सजा प्रतम संसारा एक है रूप अनूप सरूपा अंडज जेरज सेत दिकीने कहों कोल राजा अव बैठा सगरीश रिष्ट दिखाएं अचंबव आद जुगाद सु रोप से अंबर अवर अच्छा मेरी तुम करो सुधियो बार या सिर्सम गरो दुष्ट जिते यट वतियों तो पाता सगल मलेश करो रन काता जेया सु तुझ तव सरनी परे इनके दुष्ट दुखत हव मरे उर्ख जवन पक परे ते हारे इनके तुम संपड सब दारे जो कल को एक बार दे है आँके कालन कटनी है अर अच्छा होई ताए सब काला कुष्ट आरिष्ट तरे तत काला किर्पा दृष्ट अंजाए ने हरो आँके तापत नगमों हरो औरे तुसीद करम सब होई कुष्ट चाच वैसके न पोई एक बार जिन तुमें समारा आद पास देताए उमा जिन नर नाम ते हारो काहा कुष्ट दोग ते रहा घडग कीत मैं सर्ण ते हारी हाप हाथ देले ओ मुबारी सर्व डोर मुस आई घडग कीत मैं सर्ण ते हारी हाप हाथ देले ओ मुबारी सर्व डोर मुस आई दोष्ट दोग देले ओ बचाई रामकली महला तीजा अनन्दे क्योंकार सद्गुर परसाद अनन्द पेया मेरी माए सद्गुरु मैं पाया सद्गुरतां पाया से जिसे की मनवजियां वाधाया रागरतन परवार परियां शब्द गामन आया सर्दोग दावो हरी के रामन दिल वसाया कहे नानक आनन्द हो आसत्गुरु मैं पाया ए मन मेरे आतु सदारो हर नाले हर नाल रो तुमन मेरे दूख सविसारना अंगी कारो करे तेरा कारे सब सवारना सुना विला सम्रसु आमे सोप्यों मुदों मिसारे करे नानिक मन मेरे सदारो हर नाले काची साहिबा क्या नई कर तेरे करतां तेरे सब जिच है जिवें सोपावे सब्सिर सविया तेरी नाम हजू सामे नाम जिन के बन गुस्या वाज्ञे शबन को देरे कगे नानक सचे सेल क्या नाई गर तेरे साचा नाम मेरा आदार हो साचा नाम मेरा आदारो साच नाम आदार मेरा जिन खुकां साब गुवाईया करसां सुहमन आयवस्या जिन एच्छां सा पूजयाईया सदा कुर्बान विदा गुर्विटो दिस्याए बढ़े आईया करे नान एक सुनो सुनो सबत रोपे यारो साचाना मिरा आधारो बाच्जे पांच शवत्तित कारस बागे सब बदवाजे कल लाजिक करतारियां पांच गुत्तुद वसफीते काल कंटक म्वार्या उक्रम पाया तुझिन को से नाम हंते लागे कहे नानिक दस्पु आधित कर्याना दवाजे पना सनो वडबागी हो सगल मनोर्द पूरे फार ब्राम प्रफाया उतरे सगल सूरे दोप्रसता उतरे सुनी सच्ची बानी संधु साजर्पै सलसे पूरे गुत्ते जानी सुनते पुनिर कहते पविस्द गुरुरे आपर पूरे परवाद नान गुर्चा रन लागे वाजे अनह तूरे सलो पान पूरु पानी पिता आता गत्मात जिस्द गुदाई गया प्रिल्या सब्रफदात चंग्यायां पुर्यायां गाचे गर्म हदूर कर्मियां को आपने जिन्नी नाम धे आया जिन्नी नाम धे आया जिन्गे नाम के आया आहे गुरु आहे गुरु आहे गुरु आहे गुरु जिन्नी नाम धे आया गए मशकत काल आनक पे मुखे उद्जने केंटी छोटे नाल बोलो वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते फते वाहि गुरु जी का खालसा वाहि गुरु जी की फते वाहिवाजी का असा वाहिवाजी की फत्य जै गुरुजी की अब हम मंतर जाग परेंगे अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज गुरुजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज गुरुजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज गुरुजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज गुरुजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज गुरुजी सदाथ सहाई अम नमहां शिवाज शिवेजी सदाथ सहाई आँ नम्हाँ शीवाँ गुरुजी सदाथ सहाई आँ नम्हाँ शीवाँ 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 शीवी सदाथ सहाई आम नमः शिवा गुरुजी सदा सहाँ जै गुरुजी की पुरुजी के लुरुजी का फिर बाता गुर्साय जै पुरुजी क्थवादों क्थवादों झाल झाल